हेलो दोस्तों, सो आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में thechemistsclub. सो जैसा कि हमारा Electrochemistry की सीरीज़ चल रही है, हमारे कंसंट्रेशन सेल्स पे हमारा डिस्कशन चल रहा था, तो उसी की कंटिन्यूएशन में ये वीडियो है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कंसंट्रेशन सेल्स क्या होते हैं और उसके टाइप्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन सेल्स के एग्जाम्पल्स देखे थे, कैसे हमें अप्रोच करना है एग्जाम्स में उसको सॉल्व करने के लिए। तो ये कुछ छोटी मोटी चीज़ें थी जो बहुत इंपॉर्टेंट थी, तो उनको हमने वो डिस्कस किया था। सो, मैंने आपको जैसे बताया था कि मैं आपको कुछ केसेस बताऊंगी कि इनमें कुछ कुछ केसेस आते हैं जो हमें डिस्कस कर लेने चाहिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वही एक केसेस था। तो ये हमारा एक फाइनल एक्सप्रेशन थी जो हमारी liquid junction potential की थी, जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताई थी। अगर वो आपने नहीं देखी है तो आप प्लीज़ वो वीडियो देख लीजिएगा। सो, जो हमारा केस वन है वो क्या बनता है, T minus is greater than T plus. अगर मैं जो मेरा जो Transference नंबर है अनायन का ज़्यादा है कटायन से, तो मेरा क्या होगा, ये चीज़ बड़ी होगी, ये चीज़ बड़ी होगी, तो ये पूरी चीज़ क्या होगी, पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब है एल जे पी क्या है, EMF का greater than zero. Greater than zero का मतलब क्या है, जो विद Transference है is greater than without Transference, जो EMF है हमारा, क्योंकि ये हमारा फॉर्मूला होता है, तो ये चीज़ पक्का क्या है, ज़्यादा है इससे, तभी डिफरेंस जो है वो पॉजिटिव है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जो स्मॉल potential है, जो liquid junction potential है, जो हमारा स्मॉल potential है, वो बेसिकली क्या है, वो हमारा in respect to the without Transference वाला जो हमारा, जो बेसिकली हमारा लार्ज, अ, potential है उसके साथ काम कर रहा है। मतलब जो liquid junction potential है और जो हमारा ओवरऑल जंग, ओवरऑल potential है, ओवरऑल potential से मतलब है कि जो हमारा ओवरऑल EMF है और जो E, EMF वाला जो है liquid junction potential का, वो दोनों क्या है, वो दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, ठीक है, एक ही डायरेक्शन में वर्क कर रहे हैं। और अगर मेरा एक केस बनता है जब टी प्लस ज़्यादा है टी माइनस से, तो उस केस में क्या होगा बेसिकली कि जो मेरा liquid junction potential है वो मेरा लेस देन ज़ीरो होगा, ठीक है। तो लेस देन ज़ीरो का मतलब क्या है, नेगेटिव। नेगेटिव का मतलब जो विद Transference है उसका EMF कम है विदाउट Transference से। तो इसका मतलब जो liquid junction potential है उसकी डायरेक्शन अगर इस तरफ है तो जो ओवरऑल जंक्शन potential, ओवरऑल जो potential है, not the junction potential but overall potential is going in this direction. तो दोनों अपोज कर रहे हैं एक दूसरे को। और एक टाइम ऐसा भी हो सकता है कि दोनों का जो Transference नंबर हो वो सेम हो, तब क्या होगा, हमारा जो liquid junction potential होगा वो हमारा ज़ीरो होगा, ठीक है। ज़ीरो होगा तो विद Transference और विदाउट Transference दोनों सेम होगा। तो इसका मतलब क्या है कि both work Both work likewise. Exam में वो आपसे कुछ ना कुछ क्वेश्चंस दे सकता है कि बोल देगा कि टी प्लस की वैल्यू ज़्यादा है टी माइनस से, या फिर कुछ भी बोल सकता है और आपसे पूछेगा कि इस समय दोनों साथ में काम कर रहे हैं, ऑपोजिट हैं या फिर अगेंस्ट काम कर रहे हैं या नन ऑफ द अबव, ऐसे करके वो चार ऑप्शन दे देगा। तो आपको वही केसेस याद रखने हैं कि कौन सा केस है हमारा, फिर उस हिसाब से आपको ऑप्शंस पे टिक करना है। तो अब दोस्तों हमारा जो लास्ट पार्ट है वो है हमें इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेने चाहिए कि इसके एग्जाम्पल्स आएंगे कैसे। तो अभी हमने जो देखा था वो बेसिकली क्या देखा था एग्जाम्पल, वो था reversible with respect to cation. With respect to cation मतलब कि जो H plus की जो कंसंट्रेशन थी वो मेरी क्या थी, चेंज हो रही थी, इधर भी अलग थी उधर भी अलग थी। और इसमें क्या था कि मेरे जो H plus के आयंस थे वो मेरे फॉर्म हो रहे थे और वही मेरे कंज्यूम भी हो रहे थे। तो अब मेरे को क्या करना है, स्टडी करना है reversible with respect to anion, ठीक है। तो हमें दो तरीके के सेल मिलते हैं, cell reversible with respect to cation और cell reversible with respect to anion. तो हमसे एग्जाम में वो कोई भी टाइप पूछ सकता है। अब ये हमें डिफ्रेंशिएट कैसे करना है वो आपको पता चलेगा। जैसे विद रिस्पेक्ट टू अगर कटायन, जो हमने प्रीवियस वीडियो में जो एग्जाम्पल पढ़ा था, बेसिकली क्या था, यहाँ पर देखिए एच टू है और यहाँ पर एच प्लस है, तो मतलब यहाँ पर एनोड और कैथोड पर कौन सी रिएक्शन चल रही थी, एच प्लस क्या हो रहा था, बन रहा था, ठीक है, बन रहा था, हिंदी में लिख दिया ताकि थोड़ा मनोरंजन भी हो जाए, ठीक है। तो बन रहा था मतलब फॉर्मिंग, ठीक है, और कैथोड पर क्या हो रहा था, H plus आपका डिकम्पोज हो रहा था। ओके, सो इस तरीके से आपकी रिएक्शन चल रही थी। बट सिंस यहाँ पर आपको क्या करना है, विद रिस्पेक्ट टू अनायन में आपका क्या होगा, सी एल माइनस एनोड पर और एक सी एल माइनस कैथोड पर, ठीक है। तो सी एल माइनस जो एनोड पर है वो आपका क्या होगा, कंज्यूम होगा, और जो सी एल माइनस कैथोड पर है वो आपका क्या होगा, फॉर्म होगा। और ये कैसे होगा, basically with respect to anion और कटायन हमें कैसे पता चलता है कि वो जो पर्टिकुलर स्पीशीज़ है, जैसे कटायन हो गया, वो पर्टिकुलर स्पीशीज़ जो है वो एनोड और कैथोड में या तो कंज्यूम होगी या बनेगी। तो ऐसे हम पता लगाते हैं रिवर्सिबिलिटी का। तो विद रिस्पेक्ट टू कटायन हमने प्रीवियस वीडियो में किया था और आपने नहीं देखा है तो आप प्लीज़ वो वीडियो देखिएगा, आपको समझ आ जाएगा। विद रिस्पेक्ट टू अनायन का एग्जाम्पल हम अभी करेंगे। अब हमें डिस्कस करना है cell reversible with respect to anion. So ये जो क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं ये हमारा GATE में आया था और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसकी हमने उन्होंने सेल रिप्रेजेंटेशन दे रखी थी which is A G solid comma A G C L solid, जो उसका प्रेसिपिटेट है मतलब इनसॉल्युबल सॉल्ट, के सी एल जिसकी कंसंट्रेशन सी वन है, के सी एल जिसकी कंसंट्रेशन सी टू है, AgCl जिसकी सॉलिड है फॉर्मेशन और Ag जिसकी है सॉलिड फॉर्मेशन, ठीक है। सो अब जैसा कि आप सामने देख पा रहे हो, ये आपको देख के कैसे पता चल रहा है कि हमारा कंसंट्रेशन सेल है, क्योंकि दोनों तरफ एक ही, अ, type of half cell use कर रखा है, which is metal, metal insoluble salt और उसका अनायन। यहाँ पर एक कोई भी हमारा सॉल्ट ब्रिज नहीं है, इससे पता चल रहा है ये कौन सा है, विद liquid junction potential, ठीक है। सी ये हमें चीज़ें पता चल गई। और ये कौन सा है, इलेक्ट्रोड कंसंट्रेशन है या इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन है, तो वो हमें इससे पता चल गया कि इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन बदली है। अब सबसे पहले हमारा क्या होता है कि हमें एनोड की रिएक्शन लिखनी है। एनोड पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन, ठीक है, ऑक्सीडेशन होगा। तो अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पर एनोड पर हमारी स्पीशीज प्रेजेंट है सिल्वर, सिल्वर क्लोराइड और KCl। अब देखिए यहाँ पर ऑक्सीडेशन होगा तो ऑक्सीडेशन किसका होगा, मेटल का होगा। तो मेटल का ऑक्सीडेशन मतलब Ag plus Cl minus giving AgCl plus electron. समझ आ रही है बात? तो ये Cl minus कौन सा होगा, C1 concentration का, तो ये मैंने यहाँ पर लिख दिया C1। अब एक चीज़ आप ये याद रखिए कि आपको शायद ऐसा लग रहा होगा कि मैंने ये इक्वेशन कैसे लिख दी, तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप पहले जाके वो वीडियो देखिएगा जहाँ पर मैंने आपको सेल रिप्रेजेंटेशन बताई है कि हम कैसे सेल लिखते हैं। वहाँ पर मैंने आपको जितने भी प्रकार के हाफ सेल हैं सबकी सेल रिप्रेजेंटेशन बताई थी। तो ये भी आपका जो मेटल मेटल इनसॉल्युबल सॉल्ट है उसकी सेल रिप्रेजेंटेशन है। तो अभी मैं इस वीडियो में वो नहीं बताऊंगी आपको क्योंकि मुझे वीडियो लॉन्ग नहीं करनी, और आप प्लीज़ वो जाके देखिएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस, अ, मतलब जहाँ पर मैंने ये रिप्रेजेंटेशन बताई है आप चाहे तो सीधा उस, अ, पॉइंट पर जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो मैं अभी अपने कॉन्सेप्ट से हटना नहीं चाहती। तो चलिए अब लिखते हैं कैथोड की इक्वेशन। सो कैथोड में तो हमें कुछ नहीं करना, बस इसका उल्टा करना है। AgCl plus electron, ये मुझे क्या दे रहा है, Ag solid plus Cl minus, जिसकी कंसंट्रेशन है C2। Okay, अब हमारा concentration with liquid junction potential है, ठीक है। तो विद liquid junction potential में हमारे Transference नंबर भी आते हैं। तो Transference नंबर अब हमें वो कैसे बनाना है, यहाँ पर आप जैसा देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो आयन है Cl minus ion जो है ये कंज्यूम हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पर जो Cl minus ion है वो फॉर्म हो रहा है। तो मतलब एनोड कैथोड, ये मैंने यहाँ पर लिखा। तो अब यहाँ पर देखो Cl minus जो है कंज्यूम हो रहा है मतलब लेस है, यहाँ पर सी एल माइनस जो है मोर है, तो मतलब सी एल माइनस आपका कहाँ से, यहाँ से यहाँ माइग्रेट करेगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये सी एल माइनस कम है तो के प्लस क्या है, मोर, और यहाँ पर के प्लस क्या है, लेस। ओके, सो यहाँ पर के प्लस लेस है तो अब के प्लस क्या करेगा, एनोड से कैथोड जाएगा। तो हमने यहाँ पर Transference लिख लिया। जो Transference हो रहा है वो हमारे किसका होता है, इलेक्ट्रोलाइट का। इलेक्ट्रोलाइट का Transference होता है, इसीलिए हम उन्हीं को कंसिडर करते हैं। यहाँ पर आप ए जी प्लस आयंस तो हमें मिल ही नहीं रहा, क्योंकि ए जी प्लस क्या मिल रहा है, वो हमें सॉल्ट में मिल रहा है, तो हमें इसको कंसिडर नहीं करना है। और ये वैसे भी क्या है, पीपीटी है। आपको किसको कंसिडर करना है, उन आयंस को जो मूव कर रहे हैं। ये पीपीटी तो नीचे बैठी हुई है, इसका तो कोई मूवमेंट ही नहीं है, तो इसीलिए मैंने किसको कंसिडर किया, सी एल माइनस को और के प्लस को। आप समझ रहे हो, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं GATE में, है ना, दिमाग ख़राब कर देने वाले, लेकिन एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपने लगा दिया तो सब कुछ पानी हो जाता है, एकदम मस्त मक्खन की तरह आप सॉल्व करते हो। तो अब जैसा कि आप जानते हो, अब हमें Transference की इक्वेशन लिखनी है। तो T minus C L minus C two, मतलब सी टू से कहाँ जाएगा, T minus C L minus C one, मतलब कैथोड से सी एल माइनस कहाँ आएगा, एनोड। तो उसकी इक्वेशन लिख दी। अब के प्लस क्या होगा, आपका एनोड से जाएगा, ठीक है, सी वन कंसंट्रेशन का कहाँ जाएगा, कैथोड पे, तो ये आपका हो गया सी टू। ओके दोस्तों, सो ये हो गया आपका। तो अब आपकी नेट इक्वेशन क्या हो जाएगी वो हमें यहाँ पर लिख लेनी है बहुत अच्छे से। तो आपकी नेट इक्वेशन हो जाएगी। आप प्लीज़ मेरे साथ साथ मुझे फॉलो करते रहिएगा, क्योंकि अगर आप मुझे फॉलो नहीं करेंगे तो हो सकता है चीज़ें थोड़ी इधर उधर हो जाएं, और अगर इसमें एक भी वेरिएबल आपने मिस कर दिया तो आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाने वाली है। और एक चीज़ मैं आपसे अगर बोलना चाहूँगी कि अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी है तो ये वाला क्वेश्चन आप खुद करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि आप चाहे तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं और एक बार खुद करने की कोशिश करिएगा। उससे क्या होगा ना, आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हमें कैसे अप्रोच करना है और कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि एग्ज़ाम में मैं तो रहूँगी नहीं आपके साथ, आपके साथ कौन रहेगा, आप खुद रहेंगे। तो इसीलिए आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। तो देखिए, अब मैंने इस तरीके की अपनी एक नेट इक्वेशन बना ली है। तो ये देखिए, नेट इक्वेशन में क्या है, C L minus C one concentration का, T minus C L minus C two concentration का, T plus K plus C one concentration का, C L minus C two concentration का, T minus C L minus C one concentration का, T plus K plus C two concentration का। अब जैसा कि आप जानते हैं, हमें सबकी कंसंट्रेशन सबके आयंस के साथ लिखनी होती है, ठीक है, यही एक रूल है concentration cells का। अब मुझे क्या करना है, मैंने आपको क्या बोला था, जो T minus C L minus C two है, अब हमें देखना है कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड मैच कर रही है। क्या C L minus C one यहाँ पर है, C L minus C one, C L minus C one, yes, यहाँ पर हमें मिल गया। मैं इसको रेड पेन से कर देती हूँ।
T minus C L minus C one यहाँ पर भी है, T minus C L minus C one यहाँ पर भी है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको उस फॉर्म में लेके आएंगे वन माइनस टी माइनस की फॉर्म में, ताकि हम इसको लिख सकें टी प्लस, है कि नहीं। टी प्लस की फॉर्म में लिख दिया तो टी प्लस के, ये टी प्लस और के प्लस वाली चीज़ मैच कर जाएगी, जैसा हमने पिछली वाली वीडियो में किया था। सिमिलरली यहाँ पर क्या है, T minus C L minus C two, यहाँ पर भी C L minus C two है, तो इसको हम क्या ले आएंगे लेफ्ट हैंड साइड पर, ये हमारी राइट होती है ना, हाँ, तो हम राइट हैंड साइड पर ले आएंगे, तो ये भी मैच कर गया। तो ये फॉर्म कैसी बन जाएगी, वन माइनस टी माइनस, तो ये क्या हो जाएगा टी प्लस, तो ये मैच कर जाएगा टी प्लस से। तो बेसिकली क्योंकि हम लोग के प्लस के लिए नहीं लिख सकते, क्योंकि के प्लस का यहाँ पर क्या है सी वन और यहाँ पर क्या है सी टू, तो इसके लिए हम वो चीज़ नहीं लिख सकते हैं वन माइनस, तो इसीलिए हमने यहाँ पर किसके लिए लिखी है वो चीज़ जो दोनों जगह अवेलेबल है और आराम से हम वो इस फॉर्म में ला सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा हमारी इक्वेशन रिड्यूस हो जाएगी। और मैं आपको दिखाऊंगी कि ये क्वेश्चन का आंसर किस फॉर्म में दिया था एग्जाम में। सो ये देखिए, ये आपके सामने एक इक्वेशन बना दी है मैंने वन माइनस टी माइनस के फॉर्म में। अब वन माइनस टी माइनस क्या होता है टी प्लस, तो T plus C L minus C one concentration plus T plus K plus C one concentration giving one sorry ये टी प्लस हो जाएगा ये भी, क्योंकि one minus T minus is T plus C L minus C two concentration. I know ये आपको थोड़ा बोरिंग लग सकता है, बट देखिए क्या करें, अब एक मन में उम्मीद है कि नेट जे आर एफ होना है तो इतनी मेहनत तो करनी पड़ेगी, है कि नहीं। और ये मेहनत आपको एक बार करनी है, आप बार बार ये चीज़ों से बच सकें इसलिए आप एक बार में ये चीज़ें कर लीजिए और सॉल्व कर लीजिए, ज़िंदगी भर की राहत हो जाएगी। अब जैसा कि आप जानते हैं यहाँ पर अनायन है, यहाँ पर कटायन है, तो आप इसको लिख सकते हैं के सी एल, के सी एल की फॉर्म में टी प्लस और यहाँ पर क्या हो जाएगा सी वन, यहाँ पर क्या हो जाएगा T plus K C L C two concentration का। तो ये आंसर पूछा हुआ था ऑप्शन में कि जो माइग्रेशन हो रहा है वो कहाँ से कहाँ का हो रहा है, तो ऐसे कई सारे ऑप्शंस दे रखे थे। तो आपको बस ये फाइनल ऑप्शन है, ये आपको अब आपको वो ऑप्शन पता है कैसे दे सकता है, वो आपको दे सकता है T plus C L minus C one और यहाँ पर दे सकता है T plus K plus C two दे सकता है। बट अगर सी टू होगा तो ऐसे स्प्लिटेड फॉर्म में भी दे, दो ऑप्शन ऐसे स्प्लिट फॉर्म में होंगे, दो ऑप्शन ऐसे फॉर्म में होंगे, तो आपको एक सही ऑप्शन देखना है, ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा, क्योंकि इस फॉर्म में जो ऑप्शन होंगे ना उनमें कुछ ना कुछ तो वेरिएबल चेंज करेगा जो आपको कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है। तो आपको इतना पता है कि आपका आंसर ये है, एग्जैक्टली मैच हो रहा है, बस आपको आंसर मार्क कर देना है। अब इसकी नर्न्स्ट इक्वेशन अगर हमें लिखनी है तो वो क्या होगी, E cell is equals to minus zero point zero five nine one. अगर हमारा टेम्परेचर क्या है टू नाइन्टी एट केल्विन है, तो लॉग ऑफ ये क्या हो जाएगा, T plus, sorry product upon में रिएक्टेंट होता है, तो प्रोडक्ट तो ये है, तो ये क्या हो जाएगा सी टू, सी टू की पावर में टी प्लस सी टू की पावर में टी प्लस, यहाँ पर भी सी वन की पावर में टी प्लस, बस वही है यहाँ पर सब कुछ बस पुराने जैसा ही है, बस यहाँ पर टू टी प्लस हो जाएगा, ये एन की वैल्यू वन है क्योंकि वन इलेक्ट्रॉन चेंज है, तो minus zero point zero five nine one log C two by C one, और इसकी पावर में जो टू टी प्लस होगा वो कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा टू टी प्लस, तो इसका फाइनल जो आंसर बन जाएगा वो होगा minus two T plus zero point zero five nine one log of C two by C one. और मुझे ये चीज़ क्या चाहिए, पॉजिटिव, तो ये क्या हो जाएगा two T plus zero point zero five nine one log of C one by C two. तो ये आपका क्या हो गया फाइनल आंसर। और ये आपका किसका होगा, ये आपको होगा E M F with transference या फिर E M F with liquid junction potential. और E M F without liquid junction potential को लिखते हैं E M F without liquid junction potential या फिर E M F without transference. तो देखिए दोस्तों ये आपका फाइनल आंसर हो गया। अब देखिए ये मेरे किसका था, reversible with respect to anion. Anion के लिए यहाँ पर क्या आया टू टी प्लस, और कटायन के लिए क्या आया था टू टी माइनस, है ना। तो मतलब आपको अगर फाइनल रिजल्ट याद रखना है तो आप फाइनल रिजल्ट याद कर सकते हैं, मतलब एक चीज़ आप याद कर लीजिए, दूसरे को आप क्या कर सकते हैं उल्टा कर सकते हैं थोड़ा, ठीक है। तो कटायन में क्या था C two by C one था, और अनायन में क्या है C one by C two, मतलब सब चीज़ें चेंज हो रही हैं। वैसे तो मैं आपको कहूँगी कि पूरे प्रोसेस से चलिएगा, क्योंकि प्रोसेस से चलने से थोड़ा फ़ायदा होता है कि हम लोग मिस्टेक नहीं करते हैं, क्योंकि ऐसा हो कि आपने मतलब थोड़ी बहुत भी गलती कर दी तो पूरा चीज़ें हमारी रह जाएगी, है कि नहीं। तो इसीलिए पूरे प्रोसेस के साथ चलिए। और अब आपका आता है होमवर्क। तो इसका होमवर्क क्या होगा, जैसा हमने उस पीछे वाले, अ, कटायन के लिए हमने कई सारी इक्वेशंस बनाई थी E cell with liquid junction potential की, कि टू टी प्लस को टी प्लस को हमने चेंज कर दिया था वन माइनस टी माइनस से, और भी हमने काफ़ी सारे चेंजेस करे थे, तो वो अब आपको यहाँ पर करके देखने हैं और कई सारी इक्वेशंस फॉर्म करनी है। सो दोस्तों मैंने आपके सामने एट एनी टेम्परेचर की इक्वेशंस लिखी है कि अगर कोई two time two ninety eight kelvin temperature ना मेंशनड हो तो आपको कैसे करना है। ये मैंने आपके सामने इक्वेशंस मेंशन कर दी है विद Transference की EMF की, विदाउट Transference के EMF की और liquid junction potential के EMF की मैंने इक्वेशन यहाँ पर लिख दी है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, एक बार आप ये प्रैक्टिस खुद करके देखिएगा, वीडियो को बंद करके एक बार उसी समय जब आपने ये वीडियो देखी है ना तुरंत आप एक बार खुद ये ट्राई करना। और आपको किसी भी स्टेप में ऐसा लगता है कि कुछ दिक्कत हो रही है या आपको वो स्टेप समझ नहीं आया है तो आप प्लीज़ मुझे पिंग कर सकते हो, आप नीचे मुझे मैसेज कर दीजिए, एक ड्रॉप कर दीजिए, मैं सारे मैसेजेस को कंसिडर करूँगी। बट ये है ना कि आपको एक वो रिलेशन डेवलप करना पड़ेगा हम-, मेरे और आपके बीच में कि मैं हम लोग वन बाय वन एक दूसरे से कांटेक्ट कर सकें। तो इसीलिए आप बिल्कुल ऐसा मत सोचिएगा कि मैं आपकी चीज़ों को कंसिडर नहीं करूँगी, मैं डेफिनेटली आपके मैसेजेस का रिप्लाई करूँगी। और दोस्तों ये हमारा पार्ट ख़त्म हो गया है, बस एक टाइट्रेशंस का पार्ट रह गया है, स्पेक्ट्रोफोटोमेट्रिक टाइट्रेशंस और पोटेंशियोमेट्रिक टाइट्रेशंस। सो एक हमारा और इम्पॉर्टेंट टॉपिक रह गया है पोलैरोग्राफी। तो ये जो दो तीन टॉपिक हैं ये छोटे मोटे टॉपिक हैं, बाकी जो आपका Electrochemistry का पार्ट है वो कंप्लीट हो गया है। तो आप मुझे बता दीजिएगा आपको नेक्स्ट टॉपिक कौन सा पढ़ना है, या फिर आप चाहते हैं कि मैं क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कराऊँ, तो आप मुझे प्लीज़ बता देना। तो वैसे तो मैं सोच रही हूँ नया टॉपिक ही शुरू करा दूँ, क्योंकि टॉपिक से सही रहता है। अगर आपका थ्योरी पार्ट अच्छा है तो आप सब कुछ अच्छे से कर सकते हो। तो आप बता दीजिएगा जैसा भी आपको ठीक लगे, ठीक है। So thank you so much everyone दोस्तों, एंड ऐसे ही देखते रहिए thechemistsclub. Bye bye.